डियर स्टूडेंट, आज की यह वीडियो बीए 4th Semester की हिस्ट्री यानी इतिहास की महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो से ही लगभग लगभग जो प्रश्न है वो आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। बस आपसे एक ही निवेदन करेंगे, एक ही रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आप वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आप लोग परीक्षा देकर आएंगे तो खुद ही बोलेंगे कि सर हाँ, आपने जो क्वेश्चन बताया था यही प्रश्न आए परीक्षा में। तो बिना देरी के वीडियो को हम शुरू करेंगे और पूरा वीडियो को देख लेंगे तो आपको परीक्षा में कोई भी फेल नहीं कर सकता। और जो जो मैं प्रश्न बताऊंगा 90% यही प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, तो एक भी पॉइंट मिस मत करिएगा। सबसे पहले मैं आपको इसी वर्ष 2024 का एक मॉडल पेपर प्रस्तुत करूंगा BA 4th Semester History का, ताकि आपको पता चल सके कि किस प्रकार का पेपर हमको देखने को मिलेगा जब हम परीक्षा देने जाएंगे और किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, उसके बारे में बताएंगे और कौन-कौन से क्वेश्चन इस मॉडल पेपर से आपकी परीक्षा में आने वाले, ये भी जानकारी आपको मिलेगी। तो कुल मिला के आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। देख लीजिए, ये B A B S C B com के सेकेंड ईयर यानी कि बी ए द्वितीय वर्ष और सेमेस्टर आपके फोर्थ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिनका फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा होने वाली है कल परसों या फिर आने वाले दिनों में। सब्जेक्ट आपका है हिस्ट्री और प्रश्न पत्र का नाम है political history of south India. ये आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होने वाली है। समय 3 घंटे का मिलता है, कुछ यूनिवर्सिटी में 2 ही घंटा का मिलता है, ये अलग-अलग यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है और 75 नंबर का पूर्णांक होता है, ये आप सभी को मालूम है। सबसे पहले हम खंड आ में आ जाएंगे। अति लघुत्तरीय क्वेश्चन कौन-कौन से महत्वपूर्ण है, कौन-कौन से परीक्षा में आपके भी आ सकते हैं, उनके बारे में वो क्वेश्चन सिलेक्ट कराएंगे। उसके बाद इन सभी का बाकायदा मैंने उत्तर भी तैयार कर लिया है, वो भी आपको मिलेगा विथ पीडीएफ मिलेगा। और इन प्रश्नों के अलावा अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो पिछले वर्षों में बार-बार पूछे गए हैं, इस बार भी आएंगे, उनकी भी पीडीएफ मैंने तैयार की है क्वेश्चन के साथ उसके उत्तर के भी। तो ध्यान दीजिएगा, बस आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है ताकि आपको सफलता मिल सके। तो आ गए यहाँ लघुत्तरीय क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले प्रश्न देने का, प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती है, इनको पढ़ लेना है कि भैया कितने क्वेश्चन का आंसर करना है और भी कितने शब्दों में लिखना है, कितने नंबर दिए जाएंगे। यहाँ पर लिखा होता है हिंदी इंग्लिश दोनों में, तो पढ़ लीजिएगा। पहला प्रश्न है कि ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही कम देखने को मिला परीक्षा में, लेकिन कुछ संभावना हो सकती है कि प्रश्न आ भी सकता है, ठीक है, लेकिन बहुत कम बार पूछा गया है क्वेश्चन, जिसका नाम है पट्टू, अ, पट, ठीक है, पट्टू पट्टू, ठीक है, ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो मेरा माने तो इसको इग्नोर कर दें, ठीक है, इस प्रश्न को। अगला प्रश्न है कि तुरु, ठीक है, तिरुबिले मॉडल, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, इसको भी इग्नोर करिए। अगर आपकी परीक्षा 2 ही 4 दिन में लगी है, कल ही लगी, परसों ही लगी, तो इसको मत तैयार करिए, हफ्ते 2 हफ्ते तो तैयार करिए। अगला है कि विक्रम देवचरित, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेंगे, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सज्जन ताम्रपत्र लेख, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सज्जन ताम्रपत्र लेख, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ सकता है, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि ए, मातवालिन, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि मार्को पोलो, ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आ चुका परीक्षा में, तो इसकी संभावना व्यक्त होती है कि प्रश्न आ सकता है आपके परीक्षा में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शिव स्कंद वर्मन, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो 80% ही उम्मीद है प्रश्न के आने की, बाकी 20% नहीं है, तो आप तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। जय सिंह, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, जय सिंह से जुड़ा क्वेश्चन अभी फोर्थ सेमेस्टर हिस्ट्री में कई बार पूछा जा चुका है, तो ये आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट साबित हो सकता है, इंपॉर्टेंट, ठीक है, आ सकता है। ओके, ध्यान से सुन लीजिएगा ताकि आपको समस्या ना हो। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर बाकायदा तैयार कर लिया मैंने, वो भी आपको मिल जाएगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। इससे पहले आपको जानना जरूरी है कि कौन-कौन से प्रश्न आएंगे, ठीक है, तो उसी का उत्तर तैयार कर ले, वरना क्वेश्चन तो भैया दो चार पाँच सौ है, सभी का उत्तर तो तैयार नहीं कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन कि रिठ, ये भी कोई बहुत कम आता है, इसको भी आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि वत्स भट्टी, ये क्वेश्चन कभी कदार पूछा जा सकता है, तो आपकी इच्छा है तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। हमारा सिंपल सा फंडा है, जो इंपॉर्टेंट है, जो बार बार परीक्षा में रिपीट हुए हैं, उनको मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, इनको जरूर तैयार करें। जिनके आने की कम संभावना है उनकी मैं साफ बता दूंगा कि ये आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, ठीक है, उम्मीद कम ही होगी उस प्रश्न के आने की, ठीक है। तो आज उत्तर में इस तरीके दस प्रश्न आपकी भी परीक्षा में देखने को मिलेंगे, फिर हो सकता है पाँच ही मिले, ठीक है, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटी में पाँच ही आते हैं और लगभग लगभग में दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो लघुत्तरीय में, ठीक है। उसके बाद हम आ गए हैं खंडबा की ओर। अब खंडबा में आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन। अब लघु उत्तरीय क्वेश्चन का उत्तर देने से पहले यहाँ पर पूरी दिशा निर्देश दी गई, कितने क्वेश्चन करना है, उसके लिए कितने नंबर मिलेंगे, कितने शब्दों में इसका आंसर करना है, ये आपको पढ़ लेना है। तो तिलक उत्तरीय का सॉरी लघु उत्तरीय का जो पहला प्रश्न है कि दक्षिण भारत के इतिहास के अध्ययन हेतु विदेशी लेखकों का वृत्तांत दीजिए। मतलब कि दक्षिण भारत का जो इतिहास है उसके बारे में अध्ययन, मतलब किसी चीज़ के बारे में जानकारी लेना, अध्ययन करना, सीखना, ठीक है, जानना, ठीक है। तो दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में विदेशी लेखक जो हैं उन्होंने जाना है और उसका वर्णन किया है, तो वही आपको यहाँ पर लिखना है, इंपॉर्टेंट साबित होगा परीक्षा में, नोट कर लीजिए। अगला कि संगम साहित्य के आधार पर दक्षिण भारत के राजनीतिक इतिहास पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है, तो इस बार पूरी उम्मीद है एक प्रश्न फंसना चाहिए, क्योंकि मेरी जानकारी के अनुसार ये परीक्षा में बार बार पूछा जा रहा है प्रश्न, ठीक है। और इस बार 2024 में भी आया और जो आपकी परीक्षा कल परसों लगी उसमें भी आने वाली है, ये पूरी उम्मीद है, ठीक है, नोट कर लीजिए। और इन सभी का उत्तर भी आपको मिल जाएगा, ठीक। क्वेश्चन पहले जान लीजिए कौन कौन से आएंगे। अगला है कि कीर्ति वर्मन प्रथम पर टिप्पणी लिखी, ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता है, लेकिन अस्सी प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, अस्सी प्रतिशत एक उम्मीद फंस सकता है, ठीक है, बाकी बीस परसेंट नहीं है। पल्लव की उत्पत्ति, पल्लव से जुड़े क्वेश्चन पक्का हंड्रेड परसेंट, एक हज़ार एक सौ एक परसेंट पक्का फंसेंगे फंसेंगे। पल्लव से जुड़ा क्वेश्चन आज तक कोई ऐसी परीक्षा छुट्टी नहीं जिसमें ना आया हो। पल्लव के बारे में आएगा, पल्लव की उत्पत्ति से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, करीब करीब पल्लव से जुड़े दो प्रश्न देखने को मिलेंगे, वरना एक तो पक्का आएगा ही आएगा, ठीक है। पल्लव के बारे में हो सकता है, पल्लव की उत्पत्ति के बारे में हो सकता है, फंसेगा पक्का, नोट कर लीजिए हंड्रेड परसेंट के साथ, ओके। अगला है प्रश्न है कि राष्ट्रकूटों के प्रशासन की विवेचना कीजिए। ये भी आप सभी के लिए 99% इंपॉर्टेंट है, बार बार परीक्षा में पूछा जा चुका क्वेश्चन है और इस बार भी पूरी उम्मीद है कि फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि रुद्राम्बा पर एक टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि कदम वंश के इतिहास, कदम वंश था, ठीक है, उसके इतिहास के बारे में आपको लिखना है, संक्षिप्त टिप्पणी। ये प्रश्न कई बार आ चुका है कदम वंश से जुड़ा, तो इस बार भी आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट उम्मीद है फंसेगा। इसको नोट कर लीजिए, इन सभी का उत्तर भी आपको मिल जाएगा। नोट करिए पहले क्वेश्चन जो जो मैं बता रहा हूँ। अगला है कि पांड्य वंश के नरेश श्री माँ श्री बल्लभ की उपलब्धियों की विवेचना कीजिए। तो पांड्य वंश से जुड़े क्वेश्चन एक दो परीक्षा में पक्के पक्के आपकी परीक्षा में पक्का पूछा जाएगा। पांड्य वंश से जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। अब कौन सा आएगा, यही सेम टू सेम आएगा या फिर कोई अन्य आएगा, इसकी गारंटी नहीं है, लेकिन पांड्य वंश के बारे में आप अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपके कम से कम आठ से दस नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तब यहाँ पर समाप्त होते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। अब हम बढ़ते हैं दीर्घ उत्तरीय यानी कि विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर भी लिखा है, पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर भी इसमें कुछ दिशा निर्देश दी गई हैं कि कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका आंसर करना है, कितने नंबर मिलेंगे, ये आपको पढ़ लेना है। ये लिखा है यहाँ पर साफ सुथरा, ठीक है। तो लघु दीर्घ उत्तरीय का जो पहला प्रश्न है यानी कि विस्तृत उत्तरीय का, वो ये है कि विक्रमादित्य षष्ठ की उपलब्धियों की विवेचना कीजिए। तो विक्रमादित्य से जुड़ा क्वेश्चन एक हमेशा आता है, तो इस बार भी फंसेगा, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है, गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूँ। ये विक्रमादित्य से जुड़ा क्वेश्चन हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा। इसको नोट करिए, क्वेश्चन तुरंत नोट करिए, मैं अभी आपको इनका उत्तर बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विष्णुवर्धन और बिट्ठी ठक की उपलब्धियों की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि राज राज प्रथम की उपलब्धियां की विवेचना कीजिए, क्या क्या अचीवमेंट है राज राज की। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही कम आने की उम्मीद है, तो आप इसे भी इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला जो प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, ये महत्वपूर्ण साबित हो सकता है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन ये कह रहा है कि नरसिंह वर्मन प्रथम की उपलब्धियां या फिर नरसिंह वर्मन की जो प्रथम था उसकी अचीवमेंट थी उसके बारे में लिखना है। ये हाई लेवल का क्वेश्चन साबित हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। 95% उम्मीद है कि प्रश्न फंसेगा, ठीक है। तो नोट कर लीजिए इसको, ठीक है। तो यहाँ पर समाप्त होता पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। कुछ इसी प्रकार का पेपर आपको देखने को मिलेगा जब भी आप पेपर देने जाएंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर की ओर, वो हम आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट, अब हम आ चुके हैं महासंग्राम पीडीएफ की ओर। जो जो आपको उस मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर में प्रश्न देखने को मिले थे, उन सभी का लगभग लगभग इसमें उत्तर मिलेगा। हो सकता है दो तीन प्रश्नों का ना मिले और बाकी सभी का मिलेगा। और उन मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन थे उन प्रश्नों के उत्तर के अलावा और अन्य भी बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं। जैसे मैंने आपको बताया था पांड्य से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, तो पांड्य से जुड़ा देख लीजिए क्वेश्चन है और उसका उत्तर भी प्रस्तुत है, उसी का उत्तर है जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन था। तो उत्तर लिखेंगे कि पांड्य राजाओं के मूल क्या थे।
तो ध्यान से उत्तर लिखेंगे कि पांड्य राजाओं के मूल क्या थे, वह विवादग्रस्त है, मतलब इसका कोई स्पष्ट डिसीजन या फिर स्पष्ट कोई क्लियर बात नहीं हुई है, वो विवादग्रस्त है। नम्बचरित तिरुवेलेड यो, ठीक है, यो या डल में पांड्यों को चंद्र से जोड़ा गया, जो बाद में कई बार दोहराया गया है। बेसेंट स्मिथ का विश्वास है प्राथमिक, ठीक है, बेसेंट स्मिथ जो कि प्रमुख विद्वान, इनका विश्वास है कि प्राथमिक पांड्य राजाओं ने मुद्रे, ठीक है, मु सॉरी मादुरे को अपनी राजधानी बनाने के पूर्व को, ठीक है, कोर कोर कै मड़लूर और कल्याणपुर से शासन किया था। संगम साहित्य से ज्ञात होता है कि पांड्य राजा का क्षेत्र आधुनिक तमिलनाडु के आसपास रहा होगा। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे इसके बारे में। अगला क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, पुलकेशिन से जुड़ा क्वेश्चन कई बार आया है, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि वातापी के चालुक्यों में पुलकेशिन द्वितीय एक महान राजा तथा महत्वाकांक्षी शासक, यानी कि राजा या फिर आप लोग शासक कह सकते हैं। उसने अपने राजवंश की विचलित कुल लक्ष्मी को पुनः ठीक है, प्रतिष्ठित किया और साम्राज्य की गरिमा में अभिवृद्धि की। उसने अप्पायक, गोविंद, कदम्ब, गंग, लाट, मालव तथा गुर्जर पर विजय प्राप्त की। इन स्थानों पर, इन, ठीक है, जगहों पर उसने विजय प्राप्त की। किसने? पुलकेशिन द्वितीय ने, ठीक है। और हर्ष को युद्ध में पराजित कर दक्षिण भारत का महान विजेता बन गया, ठीक है। किसको पराजित कर? हर्ष को पराजित कर, वो युद्ध में पराजित करके दक्षिण भारत पर वो अपना झंडा लहराया, लहरा के वो महान विजेता बना तथा परमेश्वर जैसी उपाधियों से अपने को अलंकृत किया, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे पुलकेशिन के बारे में। अगला प्रश्न है कि चोलों के स्थानीय प्रशासन पर टिप्पणी लिखिए। तो चोलों से जुड़ा भी क्वेश्चन आपको एक देखने को मिल सकता है। तो उत्तर लिखेंगे चोलों के शासनकाल में स्थानीय प्रशासन को सर्वाधिक जो महत्व दिया गया है, ठीक है, या फिर महत्व दिया जाता था। उसके बाद लिखेंगे अगला पॉइंट कि स्थानीय प्रशासन मुख्यतः ग्राम सभाओं, नगर सभाओं तथा मंडल सभाओं के द्वारा संचालित होता था। वहाँ तीन प्रकार की ग्राम सभाएं थी। पहली उर सभा तथा नगरम। और ग्राम व नगर दोनों के लिए प्रयुक्त होता था। यह एक समान प्रकार की सभा है और सभा ब्राह्मण चतुर्वेदी मंडलम तथा नगर जहाँ व्यापारी रहते थे इस चीज़ के लिए प्रयुक्त होता था, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। पल्लव मल्लव कौन था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता ही चुका हूँ कि आ सकता है। चालुक्य कौन था, ये भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। चोल कौन थे, ये भी क्वेश्चन आपकी परीक्षा में उम्मीद है फंस सकता है, ठीक है। ठीक है, सत्याश्रय कौन था, ये क्वेश्चन आने की बहुत कम उम्मीद है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि यादव रामचंद्र कौन था, ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट तो गारंटी नहीं कि आएगा, आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन कई बार पूछा गया है, तो नोट कर लीजिए। इसका उत्तर बाकायदा यहाँ पर लिखा है, पढ़ लीजिएगा। समय ज़्यादा है नहीं, इसलिए मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहा हूँ, बाकी उसके सामने उसका उत्तर लिखा है तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कि राष्ट्रकूट अमोघ वर्ष प्रथम, ये भी क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की, तो इग्नोर भी कर सकते हैं इसको।
होयसल वंश, ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता, लेकिन कभी कभी आता है तो थोड़ा पढ़ सकते हैं। अगला है विनयादित्य कौन था, ये क्वेश्चन भी बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। बल्लाल प्रथम कौन था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, कई बार आ चुका है और इस बार भी पूरी उम्मीद लग रही कि प्रश्न फंस सकता है, तो बल्लाल प्रथम के बारे में आपको पढ़ लेना, उत्तर नीचे प्रस्तुत है। अगला है कि बादामी के चालुक्य की उत्पत्ति बताइए, ठीक है, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। वेंगी के चालुक्य कौन थे, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार फंस चुका है तो ध्यान से सुन लीजिए। वेंगी का चालुक्य वंश बादामी के चालुक्य वंश की ही एक शाखा के रूप में प्रारंभ हुआ, चूँकि बादामी नगर पश्चिम दिशा में स्थित है। किस दिशा में? पश्चिम एरिया में स्थित है। वहाँ के चालुक्य वंश को पश्चिमी चालुक्य वंश कहा गया है, ठीक है। और वेंगी नगर के पूर्व में बसे होने के कारण इस शाखा को पूर्वी चालुक्य वंश कहा गया है। वेंगी के चालुक्य वंश का संस्थापक कुब्ज विष्णुवर्धन बादामी ऐसे शासन करने वाले द्वितीय पुलकेशन का छोटा भाई था। तो कदम वंश भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कदम वंश से बड़ा क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिल सकता है, पूरी उम्मीद है। यादव सिंघड़ पर टिप्पणी लिखिए, क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि दंत दुर्ग कौन था, ये भी क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की। गोविंद तृतीय कौन था, ये उम्मीद हो सकता है, प्रश्न फंस सकता है, ठीक है, नोट कर लीजिए, उत्तर प्रस्तुत है, पढ़ लीजिएगा। अगला कि चालुक्य की विभिन्न शाखाएं कौन कौन सी थी, तो चालुक्य की प्रमुख तीन शाखाएं थी जो कि आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हैं, पढ़ लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला है कि कुलोतुंग के विषय में आप क्या समझते हैं, फिर क्या जानते हैं, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, बहुत कम उम्मीद है आने की। अगला है कि पल्लव कला शैली पर प्रकाश डालिए, ये कभी कभी आता है, हमेशा तो नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला तो नहीं आएगा, ठीक है। भिल्लम पंचम कौन था, ये क्वेश्चन तो बहुत ही कम आता है, आएगा ही नहीं, उम्मीद ही नहीं है। अगला कि वीर बल्लाल द्वितीय पर एक टिप्पणी लिखी, ये भी क्वेश्चन कभी कदार आता है। विष्णुवर्धन के बारे में पढ़ लेंगे, ये फंस सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। राजकूट राजा ध्रुव के बारे में आप क्या जानते हैं, ये भी बहुत कम आता है। पल्लव कौन थे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आ सकता है। प्रताप रुद्रदेव कौन था, ये बहुत कम आता है। राम रा, ठीक है, राज राज प्रथम के बारे में बताइए, देखिए ये प्रश्न भी आपने मुफ्त में मॉडल पेपर में देखा ना था, ये उसी का उत्तर है, पढ़ लीजिए, ठीक है। फंस गया तो अच्छी अच्छी बात है, नहीं फंसा तो कोई बात ही नहीं, मॉडल पेपर जो प्रश्न दिया गया तो उसी का उत्तर है। परमेश्वर वर्मन के बारे में क्या बताइए, क्या समझते हैं बताइए, इसको भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दंती वर्मन के बारे में कभी कदार आ जाता है। राष्ट्रकूटों की राजधानी का क्या नाम था, ये भी कभी कदार आ जाता है। कृष्ण प्रथम कौन था, ये बहुत कम आता है। सोमेश्वर कौन था, ये भी बहुत कम आता है। अगला महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, राष्ट्रकूटों के पतन के क्या कारण थे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में। तो लगभग लगभग मैंने आपको सभी प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर प्रस्तुत कर दिए हैं और उसके उत्तर भी प्रस्तुत कर दिए हैं, और आपको ये पूरी पूरी पीडीएफ मॉडल पेपर की और प्लस ये जो महासंग्राम पीडीएफ है जिसमें क्वेश्चन आंसर है, ये दोनों पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो ठीक है WhatsApp Group का लिंक दिया गया है। WhatsApp Group से ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा, बोलिएगा कि सर हमें BA 4th Semester हिस्ट्री की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए तो हम आपको तुरंत के तुरंत सेंड कर देंगे, ठीक है। तो तैयारी आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करके कर, कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए इनका उत्तर आप तैयार कर सकते हैं, और मॉडल पेपर में जो भी प्रश्न दिए गए इंपॉर्टेंट जिनके बारे में मैंने बताया उनको भी आप तैयार कर सकते हैं। बाकी ऑल द बेस्ट, जय हिंद।